पोटेटो यानी आलू, आलू से जुड़े कुछ रोचक तरते हैं और बैस्वे कुल फसल उत्पादन 300 मिलियन मेट्रिक टंग से ज़्यादा है देशी आलू की 4000 से ज़्यादा किस में पाई जाती है जो ज़्यादतर एंडीज में पाई जाती है बे कई आकार और आकरतियों में होती है आलू पूरी दुनिया मौगा जाता है लेकिन इसका मूल स्थान दक्षिड अमिर का है भारत में है 16 मी सताबदी के आसपास पूर्तगालियों ज़ारा लाया गया था आलू पोस्टेक तत्वों से भरपूर होता है इसका मुख के पॉस्टिक तत्तो श्टार्च होता है। इसमें कुछ मात्रा में उच्चमान वाले प्रोटीन भी पाये जाते हैं। आलू छारी होता है इसलिए है सरीर में छारों की मातरा बढ़ाने और उसे लेवल करने में काफी मदद करता है और है सरीर में एसीडोसिस भी नहीं होने देता है आलू में सोडा, पुटास और बिटामिन A, बिटामिन D भी आलू का सबसे अधिक मैत्तोपूर, पौश्टिक त काना चाहिए क्योंकि आलू का सबसे अधिक पौश्टिक भाग छिलके के ठीक नीचे होता है और जब हम छिलका ऐसे उतार देते हैं उसके साथ में उसका पौश्टिक तत्त भी काफी मातरा में छिलके के साथ चले जाते हैं जो प्रोटीन और खनिस से भरपूर होता है बैक्टिरिया के पिकास में मदद करता है जिस पानी में आलू को छिलके समेत वाला जाता है वहाँ पानी सरीड में तेजाप की अधिक्ता के कारण होने वाले रोगों की आदर्स दबा बन जाता है पाचन संबंदी समस्याओं में आलू बहुती कारगर सिद्ध होता है यह कि सूजन और अलसन में भी काफी फाइदे मंद होता है आश्चार की बात तो है कि आलू की रस्दा लुगदी या पेस्ट जुर्यां बढ़ती उम्र के दाग बढ़ती उमर के दाग धब्बे और तोचा की रंगत निखाने में काफी फाइदे मंद होता है तो दोस्तों आल झाल कर दो झाल